डेढ़ महीने से चल रहे सिंघु बॉर्डर में किसानों के आंदोलन में सरकार के साथ आठवीं आठवीं बैठक में भी कोई फैसला, कोई निर्णय नहीं हुआ। एक तरफ प्रधानमंत्री अमेरिका में 4 लोग हिंसा में मर जाते हैं, उनका दुख व्यक्त करते हैं, लेकिन सिंधु बॉर्डर पर जहां 60 से भी ज़्यादा लोग इस हिंदुस्तान के किसानों की मृत्यु हुई, उस पर आपका कोई दुख व्यक्त नहीं होता। आठवें बार की बैठक में भी निर्णय शून्य निकला। भारतीय जनता पार्टी नरेंद्र मोदी जी की सरकार है, केंद्र में आपकी सरकार है, आप लोकसभा में आपके पास बहुमत है, बहुमत के दम पर आपने ऐसा कानून बनाया जो किसान के हित में नहीं है। कुछ चंद पूंजीपतियों को फायदा पहुंचाने के लिए उस कानून को बनाया, किसान उसको लेकर आंदोलन कर रहे हैं। आपने जीएसटी के समय किसी से बात नहीं की, किसी से कोई चर्चा नहीं की और छोटे-छोटे दुकानदार आत्महत्या लोगों ने की। नोटबंदी को आपने तुरंत फैसला लिया, आप कानून बना सकते हैं, उसमें संशोधन करने की बात लोग कह रहे हैं, लेकिन आपकी हठधर्मी इससे बात नहीं आएगी। लोगों की जानें जा रही हैं, जीएसटी में लोगों की जानें गई, नोटबंद नोटबंदी में जा लोगों की जानें गई, सीएए में लोगों की जानें गई। और अब जब लोग लॉकडाउन हुआ, कोरोना को लेकर पूरे विश्व में हाहाकार मचा था, तब लॉकडाउन हुआ, मजदूर पैदल जा रहे थे, उनकी मृत्यु हुई, फिर भी आपने किसी की बात नहीं मानी। अब भारतीय जनता पार्टी ये बात स्पष्ट कर चुकी है कि वो जनता के हित की नहीं है, चंद पूंजीपतियों के माध्यम से वो सरकार को चलाना चाहती है, सब उद्योग सब व्यापार को उनके हाथों में सौंपना चाहती है, इसलिए आज देश की ये स्थिति बनी है।